हेलो फ्रेंड, तो कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपने WhatsApp अकाउंट को और सिक्योर कर पाएंगे या बोल सकते हैं और प्राइवेसी के साथ उसको अपने डेटा को सेव कर पाएंगे या बोल सकते हैं डेटा को सिक्योर कर पाएंगे ताकि कोई भी उसको ईजिली एक्सेस ना कर सके या ईजिली उसको चुरा ना सके। तो उसके लिए आपको दोस्तों WhatsApp की तरफ से आपको एक ऑप्शन दिया जाता है या एक सेटिंग दी जाती है जो कि आपको सेटिंग के अंदर प्राइवेसी में मिलती है, जिसका नाम रहता है टू स्टेप वेरिफिकेशन। दोस्तों आज की वीडियो में बताने वाला हूं दोस्तों टू स्टेप वेरिफिकेशन होता क्या है, कैसे उसको इनेबल करते हैं, कैसे यूज़ करते हैं और ये कहाँ ऑप्शन आपको मिलने वाला है, एक एक चीज़ बताने वाला हूँ दोस्तों। तो सबसे पहले बता दूँ WhatsApp का जो टू स्टेप वेरिफिकेशन होता क्या है। दोस्तों टू स्टेप वेरिफिकेशन ये होता है कि आप अगर एडिशनल उसमें सिक्योरिटी लगा रहे हैं, मतलब अगर आपका WhatsApp अगर आप दूसरे मोबाइल में या दूसरे WhatsApp को अनइंस्टॉल करके दोबारा लॉगिन करते हैं तो आपको पता होगा कि आपसे एक बार ओटीपी मांगता है और आपका WhatsApp वहाँ पर चालू हो जाता है। बट अगर आपने टू स्टेप वेरिफिकेशन को इनेबल करके रखा है तो पहले तो आपसे ओटीपी मांगेगा, उसके बाद आपसे एक पासवर्ड मांगेगा जो कि आपने टू स्टेप वेरिफिकेशन के सेट टू स्टेप वेरिफिकेशन को बनाते टाइम आपने जो पासवर्ड बनाया था वो मांगेगा। वो पासवर्ड मांगने के बाद ही वो ओपन होगा। अगर आपके पास वो पासवर्ड ओपन नहीं है या फिर बोल सकते हैं कि आप कोई और आपके WhatsApp को एक्सेस करना चाह रहा है, उसको ओटीपी तो मिल गया बट टू स्टेप वेरिफिकेशन वाला अगर उसको कोड नहीं मिला तो वो आपके WhatsApp अकाउंट को एक्सेस नहीं कर पाएगा, ओपन नहीं कर पाएगा। ये होता है टू स्टेप वेरिफिकेशन। अगर मान लीजिए टू स्टेप वेरिफिकेशन का कोड अगर आप भूल गए तो आपको एक आपने जो मेल एड्रेस वहाँ पर डाला होगा उस मेल एड्रेस पे एक ओटीपी आएगा, एक कोड आएगा आपके मेल पे और वो कोड आपको डालना होगा WhatsApp पे। उसके बाद आप टू स्टेप वेरिफिकेशन को अनलॉक कर पाएंगे या बोल सकते हैं टू स्टेप वेरिफिकेशन का पिन दोबारा क्रिएट कर पाएंगे। ये होता है टू स्टेप वेरिफिकेशन। दोस्तों आगे मैं आप वीडियो में बताने वाला हूँ ये ऑप्शन कहाँ मिलता है, कैसे यूज़ करते हैं और एक एक चीज़ दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। और चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA tech में। तो दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपने जाना है WhatsApp के WhatsApp पे। WhatsApp पे जाने के बाद आपको कर लेना है इसको ओपन। ओपन करने के बाद यहाँ आपको थ्री डॉट्स मिल रहे हैं, यहाँ जाना है थ्री डॉट्स में एंड यहाँ जाना है आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पे। जैसे ही आप सेटिंग वाले ऑप्शन पे जाएंगे सबसे ऊपर जो आपको ऑप्शन मिल रहा है अकाउंट का, आपको इसमें जाना है और यहाँ देखेंगे आपको तीसरे नंबर पे एक ऑप्शन मिल रहा है टू स्टेप वेरिफिकेशन वाला, आपको उस पर क्लिक करना है टू स्टेप वेरिफिकेशन पे। बाय डिफॉल्ट ये आपको ऐसा दिखाएगा इनेबल करने के लिए और आप यहाँ पर देखेंगे for added security enable two step verification which require a pin when registering your phone number with WhatsApp again. जैसा कि मैंने पहले ही बताया, ये आपको एक पिन बनाने को बोलेगा और वो पिन अगर आप बाद में पिन जब यूज़ होगा जब आप दूसरी बार अपने मोबाइल WhatsApp को रजिस्टर करना चाहेंगे तो आपसे वो पिन मांगेगा ताकि सिक्योरिटी बनी रहे आपकी और कोई अगर एक्सेस करना चाहे तो वो ना कर सके जब तक उसके बाद पिन इनेबल ना हो। तो उसके करने के लिए आपको सिंपल यहाँ पर इनेबल पे क्लिक करना है। इनेबल पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कहा जाएगा enter your six digit pin when you are will asked for when you register your phone with WhatsApp.
Enter your six digit pin, आपको वो पिन बनाना है जो आपसे बार बार मांगा जाए, आगे मांगा जाएगा। तो ये आपको पिन बना लेना है, जो कि मैंने यहाँ पर बना लिया, आप देख सकते हैं ये मैंने यहाँ पर पिन बना लिया है। और यहाँ पर आपसे मांगेगा अपनी मेल आईडी, यहाँ पर आपको वो मेल आईडी डालनी है, जबकि अगर आप भूल जाएं अपना पिन तो आपको मेल आईडी से आप उसको एक्सेस कर सकें। और चाहे तो आप इसको स्किप भी, स्किप, स्किप भी कर सकते हैं स्टेप को, बट मेरी राय माने तो उसको स्किप मत करिएगा। यहाँ पर आपको अपना मेल एड्रेस ज़रूर डालना है ताकि आपकी यहाँ पर सिक्योरिटी बनी रहे। तो आपको अपना मेल आईडी डालने का उसको कर देना है नेक्स्ट, और दोबारा उसको मेल आईडी को आपको कर देना है यहाँ पर कंफर्म। तो ये ज़रूर करें दोस्तों, अगर आप ये नहीं करेंगे तो आपका वहाँ पर सिक्योरिटी में दिक्कत रहेगी। बाद में अगर आपको पिन भूल गए तो एक्सेस करने में बहुत इश्यू आते हैं, तो वो ज़रूर करें दोस्तों। आप यहाँ यहाँ देखेंगे आपका two step verification is enabled हो चुका है और सिंपली आपको उसको कर लेना है डन। आप डन करेंगे तो आपको देखेंगे यहाँ पर टू स्टेप इनेबल है और आपको डिसेबल का ऑप्शन मिल रहा है, चेंज पिन का ऑप्शन मिल रहा है, और चाहें तो चेंज ईमेल एड्रेस भी कर सकते हैं। बस आपको इतना ही करना है, अब इनेबल हो गया है। अब कभी भी आप अपने WhatsApp को दूसरे मोबाइल में या आप इसी मोबाइल में री इंस्टॉल करके रजिस्टर करेंगे दोबारा तो आपको ये पिन डालना पड़ेगा और बीच-बीच में आपसे WhatsApp भी कभी मांगता रहेगा ताकि आपको ये रिमाइंड में रहे। तो तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा मैंने अभी रजिस्टर करा, उसके बाद अब मैं नीचे की तरफ आया हूँ तो मुझसे यहाँ पर देख रहे हैं बाहर आ गया हूँ, तो ये मुझसे सिक्योरिटी रीज़न के लिए मांग रहा है। ये कभी कभार आपसे ऐसे ही सेम मांगेगा, आपको सिंपल ही यहाँ पर अपना जो भी आपने पिन बनाया था वो डाल देंगे तो वो एक्सेस हो जाएगा। तो ये ऐसे वर्क करता है, तो कि बहुत ही शानदार ऑप्शन है सिक्योरिटी के हिसाब से। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो थैंक यू. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है कि दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो दोस्तों मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर दोस्तों रियल में आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी दोस्तों मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं ताकि मैं और मोटिवेट हूँ और अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए बनाता रहूँ दोस्तों। और हो सके तो मेरे वीडियो को शेयर करना भी ना भूलें दोस्तों। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe करना ना भूलें ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके दोस्तों मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। तो दोस्तों थैंक यू.